Good morning to all. How are you? I hope you all are fine. आज हम Chapter 11 Money की एक्सरसाइज 11.2 करेंगे। 11.1 में हमने एडिशन ऑफ मनी देखा था कि जब हम कभी कोई दो चीज़ें खरीदते हैं तो हम मनी को कैसे ऐड करेंगे। अब हम सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी सीखेंगे। At the theatre, Anuradha and her brother Mihir got rupees 50 each to spend on eatables. एक थिएटर में जहाँ पर हम मूवी देखते हैं वहां पर अनुराधा और उसका जो भाई है वो मिहिर, उन्होंने, उन दोनों ने फिफ्टी रुपीज खर्च करने के लिए, खाने की चीजों पर खर्च करने के लिए लिए। Anuradha bought a packet of popcorn for rupees thirty five and Mihir bought a sandwich for rupees thirty twenty eight. How much money is remaining with each of them? अब क्या करा उनने, अनुराधा के पास जो फिफ्टी रुपीज थे उसमें से थर्टी फाइव रुपीज के अनुराधा ने पॉपकॉर्न लिए और मिहिर के पास जो जितने फिफ्टी रुपीज थे उसमें से उनने ट्वेंटी एट रुपीज का सैंडविच लिया। तो उन दोनों में से किस किस दोनों के पास कितने कितने रुपए बचे, तो अब चलिए देखते हैं। Anuradha spend rupees thirty five. अब अनुराधा के पास फिफ्टी रुपीज थे उसमें से उसने थर्टी फाइव खर्च कर दिए, तो उन्होंने क्या कर दिया, फिफ्टी में से थर्टी फाइव माइनस कर दिया। जब फिफ्टी में से हम थर्टी फाइव माइनस करते तो क्या आ गया, फिफ्टीन। तो अनुराधा के पास कितने रुपीज बचे, fifteen. Mihir spend twenty eight rupees. अब मिहिर ने कितने रुपए खर्च करे, ट्वेंटी एट रुपीज। तो मिहिर के पास भी फिफ्टी रुपीज थे, तो फिफ्टी में से हमने ट्वेंटी एट माइनस कर दिए, तो मिहिर के पास कितने रुपीज बचे, twenty two. Mihir wants to eat popcorn also. अब मिहिर को क्या खाना है, पॉपकॉर्न खाना है। How much more money does he need? अब मिहिर को और कितनी पैसे की जरूरत है पॉपकॉर्न खरीदने के लिए? पॉपकॉर्न कितने रुपीस के थे, अनुराधा ने खरीदे थे थर्टी फाइव रुपीज के थे। और अब मिहिर को कितने रुपीज और चाहिए पॉपकॉर्न करने के, खरीदने के लिए, तो cost of popcorn rupees thirty five. अब कितनी है उसकी, कितने रुपए का है, थर्टी फाइव का। और मिहिर के पास कितने रुपीज है, ट्वेंटी टू। तो अब उसे कितने और रुपीज की जरूरत है, तो हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव में से ट्वेंटी टू माइनस कर देंगे। Thirty five minus twenty two, five में से टू माइनस करा तो थ्री, थ्री में से टू तो वन, तो कितने रुपीज और चाहिए उनको, थर्टीन रुपीज। तो Mihir needs rupees thirteen more, और मिहिर को पॉपकॉर्न खरीदने के लिए थर्टीन रुपीज और चाहिए। Now match the following by drawing lines. Item bought and amount paid, amount return. देखिए क्या करना है, यहाँ पर ये आइटम दे रखे हैं अलग अलग।
वो कितने रुपीस के वो दे रखा है और कितने रुपीस दिए हैं। जैसे ये आइटम है फोर्टी फाइव रुपीस का, फोर्टी फाइव रुपीस का है। अब इसमें ये इन्होंने कितने रुपीस दे दिए, ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, मतलब सिक्सटी रुपीस। तो जो शॉपकीपर है वो कितने रुपीस रिटर्न करेगा, तो ये फोर्टी फाइव रुपीस का है और ये हो गए सिक्सटी रुपीस, तो हम सिक्सटी में से फोर्टी फाइव माइनस कर देंगे तो कितने रुपीस देने पड़ेंगे यहाँ इनको, रिटर्न कितना करना पड़ेगा, फिफ्टीन रुपीज। ठीक है, ऐसे ये ट्वेंटी थ्री रुपीज का है तो ये कितने इनने पे कर दिए, ten five fifteen, fifteen five twenty, twenty five twenty five, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज दिए। और ये सामान कितने रुपीज का है, ट्वेंटी थ्री रुपीज का, तो ट्वेंटी फाइव में से हम ट्वेंटी थ्री माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, टू। तो यहाँ पर कितना अमाउंट रिटर्न करना पड़ेगा, टू रुपीज। देन ये है सेवेंटी सेवन रुपीज का, तो कितने रुपीज दे रखे हैं, फिफ्टी और ट्वेंटी, सेवेंटी प्लस टेन एटी। अब एटी रुपीज दिए, अब उसमें से सेवेंटी सेवन रुपीज का तो ये आ गया, तो कितने रुपीज बचे, थ्री। इस टाइप से इसको ये करना है। Now question number two, Amit wants to buy one dozen marble. Amit को कितने मार्बल खरीदने, कितने कंचे खरीदने, वन डजन मतलब एक डजन में होते हैं बारह। They cost rupees forty two, उनकी कितनी प्राइस है, forty two. He has rupees thirty five with him, उसके पास कितने रुपीज है, थर्टी फाइव है। How much more does he need to buy the marbles, उसको और कितने रुपीज की जरूरत है। तो देखिए कॉस्ट ऑफ मार्बल कितने रुपीज के हैं, फोर्टी टू रुपीज के। अमाउंट अमित है, अमित के पास कितने रुपए हैं, थर्टी फाइव, तो फोर्टी टू में से हम थर्टी फाइव माइनस कर देंगे, जो आएगा उतने रुपीज की और नीड है उनको, तो ये आप कीजिएगा, फोर्टी टू में से थर्टी फाइव माइनस कीजिएगा, जो आएगा उतने रुपीज की नीड अमित को रहेगी। Now three, Latif has rupees seventy seven in his wallet. Latif के वॉलेट में कितने रुपीज है, seventy seven. How much more money does he need to make it hundred. Latif के पास सेवेंटी सेवन रुपीज है, उसको सौ रुपए बनाने के लिए और कितने जरूरत है, तो क्या करेंगे हम, सौ हंड्रेड में से सेवेंटी सेवन माइनस कर देंगे, जितने रुपीज बचेंगे उतने रुपीज की और नीड रहेगी लतीफ को। ये माइनस कीजिएगा, जो आंसर आए वो यहाँ लिखिएगा। Thank you.